Hi welcome to my channel और आज मैं गिटार के स्ट्रिंग्स का रिव्यू और अनबॉक्सिंग करूँगा। ये स्ट्रिंग्स हैं JUAREZ कंपनी की तरफ से। अभी कुछ दिनों से मैं देख रहा हूँ अमेज़ोन पर रेगुलर कि JUAREZ एक कंपनी है जो कि काफ़ी इकोनॉमिकल प्राइस रेंज में अकूस्टिक और इलेक्ट्रिक गिटार बना रहा है और उसको अमेज़ोन पर सेल कर रहे हैं। तो अभी मुझे गिटार स्ट्रिंग्स की ज़रूरत थी तो मैं अभी गिटार स्ट्रिंग सर्च कर रहा था तो एक रैंडमली मेरे पास JUAREZ कंपनी की गिटार स्ट्रिंग्स देखने को मुझे मिली जो कि काफ़ी लो प्राइस में थी। तो मैंने एज ए रिव्यू और इस तरह से इसलिए सोचा कि पता तो चलेगा कि इस स्ट्रिंग्स में एक्चुअली क्या है, क्या ये वर्थ है, क्या ये अच्छी क्वालिटी की है, क्या ये कम प्राइस में एक अच्छा अच्छा प्रोडक्ट बना रहा है। मुझे ऐसा लग रहा है कि JUAREZ एक अच्छी कंपनी है जो कि लो प्राइस में, चीप प्राइस में आपको अच्छी चीज़ें डिलीवर कर रहे हैं। तो मैंने ये सोचकर ये स्ट्रिंग्स मंगवा लिए थे। तो अमेज़ोन से अभी आए, अभी इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे और साथ में इसका स्ट्रिंग्स को इंस्टॉल करके इसका साउंड टेस्ट करेंगे, कैसा इसका साउंड है और सारी चीज़ें आपको बताता हूँ मैं। तो अभी फटाफट से कर लेते हैं अनबॉक्सिंग, देखते हैं कैसा प्रोडक्ट है। कुछ ज़्यादा इम्पोर्टेंट, कुछ ज़्यादा ख़ास बात नहीं होती अनबॉक्सिंग में, बट फिर भी मैं अनबॉक्सिंग इसलिए कर रहा हूँ ताकि लोगों को पता चले कैसा इसका रैप है। और ये तो साइड से मैं काट देता हूँ। स्क्वायर शेप का इसका पैकेट होता है ज़्यादातर, मैं देखता हूँ। ओके, ये मेरा बिल है और बिल कोने से फट गया है। तो इसकी प्राइस मेरे को टू हंड्रेड रुपीज़ डिलीवर के बाद पड़ी है। ये देख सकते हैं आप, ये है JUAREZ JAG220S acoustic guitar strings musical instrument category. और एक बेसिक सी पैकेजिंग है प्लास्टिक की, ट्रांसपेरेंट सी। हाँ, लोग ये बात नहीं बताते हैं कि क्या गिटार का गेज क्या है। इसका गिटार स्ट्रिंग है 1152, यानी कि मीडियम होता है ये, ज़्यादा हैवी नहीं होता है। तो देखते हैं कैसा स्ट्रिंग है। इसमें ख़ास बात और ये भी है कि इसमें एक स्ट्रिंग एक्स्ट्रा मुझे मिला है, फर्स्ट स्ट्रिंग। फर्स्ट स्ट्रिंग के देखिए दो हैं, ये उनके डिस्क्रिप्शन में था इसलिए भी मैंने मंगाया, क्योंकि फर्स्ट स्ट्रिंग सबसे ज़्यादा टूट जाता है, क्योंकि ये बहुत थिन होता है, इस पर टेंशन भी सबसे ज़्यादा होती है, इसको ट्यूनिंग भी सबसे हाई फ्रीक्वेंसी पे करना पड़ता है। ई स्ट्रिंग होता है ये, तो देखिए ई स्ट्रिंग और ई स्ट्रिंग फर्स्ट वाला, फर्स्ट भी लिखा हुआ है यहाँ पे, ये दो हैं, एक नीचे गिर गया। और ये है सिक्स्थ, यानी कि सबसे मोटा वाला, ये है फिफ्थ, उससे थोड़ा कम, फोर्थ, थर्ड और सेकंड। तो टोटल इसमें सेवन स्ट्रिंग है, गिटार में छः लगती हैं, एक स्ट्रिंग स्पेयर के तौर पर हमको मिली है। अब इसको इंस्टॉल करने के बाद इसका साउंड टेस्ट करेंगे।
तो थोड़ा कॉर्ड ऐसे था और लीड में देखें तो। अब मैं इसमें अपनी ओपिनियन बताने जा रहा हूँ। ये स्ट्रिंग्स मुझे सुनने में काफ़ी अच्छी लगी। इसकी टोन बहुत ही ब्राइट या कह सकते हैं थोड़ी खुली हुई सी टोन है, कोई दबा हुआ नहीं है, यानी कि हाइज थोड़ी इसकी अच्छी है। इसका जो लो स्ट्रिंग है वो 1152 गेज वाला है 52 है, इसलिए वो थोड़ा सा बेस उतना ज़्यादा नहीं मिलेगा। मेरा जो मेरा जो गिटार है वो ड्रेड नोट साइज़ का गिटार है, फुली साइज़ का जो गिटार होता है। सो, वैसे बेस इसमें काफ़ी अच्छा है और मैंने एक एक्सपीरियंस किया है इससे पहले डी अडारियो का ई जेड नाइन टेन मेरा स्ट्रिंग लगा हुआ था। तो शुरू में पता नहीं क्यों स्ट्रिंग बेस उतना नहीं देता जितना कुछ दिन बाद यूज़ करके देता है। शायद मैं ऐसी गलत फहमी में हो सकता हूँ लेकिन अभी के लिए मुझे स्ट्रिंग्स काफ़ी अच्छा लगा। जो चार सौ दस रुपये या साढ़े चार सौ रुपये का जो स्ट्रिंग्स आता है डेढ़ आर का जो उसे मेरे पास पहले लगा था वैसा ही साउंड है शायद उससे अच्छा भी हो सकता है। ऐसा है कि साउंड स्ट्रिंग का जो है वो इतना इजी नहीं होता है उसका रिव्यू देना। तो मैं इतना ज़्यादा जल्दी इसका कोई जजमेंट नहीं कर सकता। हाँ इतना बोल सकता हूँ कि ये बहुत ज़्यादा कुछ ख़ास नहीं ऐसा लग रहा है कुछ यूनिक लेकिन जो प्राइस रेंज है तो बुरा बिल्कुल नहीं है। ये नहीं कह सकते कि आप ये 200 में तो बिल्कुल 200 जैसा है, नहीं। आप इसको अगर ब्लाइंड टेस्ट करें, अगर मैं आपको प्राइस नहीं बताऊँ तो आपको सुन के नहीं बता सकता कि ये 200 का या 400 का साउंड है। तो इसलिए मैंने ऐसे रिव्यू के लिए भी ये स्ट्रिंग खरीदा था और ऑलरेडी मेरे डेढ़ के लगे हुए थे इसके अंदर स्टॉक स्ट्रिंग तो पहले ही निकल गए थे। तो इसलिए मैंने सोचा कि इसका भी रिव्यू भी हो जाएगा, मेरे एक एक्सपीरियंस भी हो जाएगा और जहाँ तक मुझे लगता है कि कुछ ब्रांड ऐसे होते हैं जो कम प्राइस में अच्छी चीज़ इसलिए देते हैं ताकि वो अपने आप को प्रमोट कर सकें इन इन द बिगनिंग. तो जुआरेज एक ऐसा ही कंपनी मुझे लग रही है, मुझे ऐसा लगता है कि जुआरेज की गिटार भी शायद अच्छे होंगे। अगर हो सकेगा कोई जुआरेज का गिटार का रिव्यू करने का तो मैं रिव्यू करूंगा। अभी के लिए इतना ही। मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, आगे भी बहुत अच्छी वीडियो आने वाली है, गिटार और वायलिन की तो बहुत सारी आने वाली है। तो तब तक के लिए बाय बाय।